जैसा कि कई स्टूडेंट्स का डाउट होता है कि हम Aniline से फिनॉल कैसे बनाएं, सो आज मैं आपको एक सिंपल एंड जेन्युइन ट्रिक बताने वाला हूं। सो आपको Aniline दिया हुआ है, इसमें आपने डालना है N A N O two plus H C L. So आपका एक कंपाउंड बनेगा जिसका नाम होता है diazonium salt, जिसमें कि बेंजीन के ऊपर N two C L group आपका ऐड हो जाता है। और Aniline से diazonium salt बनाने की इस मेथड को diazotization मेथड कहा जाता है। और जैसे ही आपका diazonium salt बन जाता है, ये काफ़ी अनस्टेबल होता है। तो जैसे ही आप इसको एच टू ओ में डिसॉल्व करते हैं तो आपका फिनॉल का फॉर्मेशन हो जाता है। यानी कि diazonium salt को जब आप एच टू ओ के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो आपका फिनॉल का फॉर्मेशन हो जाता है। तो सिंपल है, Aniline से पहले आपको diazonium salt बनाना है with the help of diazotization reaction. और जैसे ही आपका diazonium salt बन जाता है, इसमें आपको एच टू ओ डाल देना है, सो आपका फिनॉल बन जाएगा। सो ये प्रोसेस है Aniline से फिनॉल बनाने की। I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। class12th chemistry के रिगार्डिंग और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस देखने के लिए share, subscribe and like. Thank you very much.